नमस्ते दोस्तों, आज की सब्जी में हम ना प्याज, ना लहसुन, ना क्रीम कुछ इस्तेमाल नहीं करेंगे, लेकिन शाही सब्जी बनाएंगे। आप सोच रहे होंगे कि किस तरीके से बनेगी। चलिए मैंने किस तरीके से बनाया है आपके साथ शेयर करती हूँ। सबसे पहले मैंने 250 ग्राम पनीर ले लिया है, उसको मैंने इस तरीके से छोटे टुकड़ों में काट लिया है। पनीर हमारे कट गए हैं। अब हम पैन को गर्म होने के लिए रख देंगे। थोड़ा उसमें सरसों का तेल डालेंगे। तेल भी गर्म हो गया है। जो हमने पनीर के टुकड़े काटे हैं उस तेल में पनीर के टुकड़ों को डाल देंगे। और देखिए गैस की आंच को धीरे ही रखना है, तेज रखेंगे तो पनीर के टुकड़े हमारे जल जाएंगे। अब पनीर के टुकड़ों को हमें धीरे-धीरे भून लेना है, बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है, हल्का सा भूनना है। पनीर के टुकड़े अब भून चुके हैं। इन टुकड़ों को हम बाहर निकाल लेंगे। पनीर हम भून लेते हैं तो इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। अभी आगे देखिएगा कि पानी हम गर्म करने के लिए रखेंगे और गर्म पानी में हम इन पनीर के टुकड़ों को डालेंगे, जिससे पनीर सॉफ्ट भी हो जाता है और सब्जी बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। अब हम थोड़ा सा पानी गर्म करने के लिए रख देंगे। देखिए पानी गर्म हो गया है। थोड़ा सा नमक डालेंगे, थोड़ा पिसी लाल मिर्च का पाउडर डालेंगे और थोड़ी सी हल्दी डालेंगे। इन सभी चीज़ों को अच्छे मिक्स करेंगे और पनीर के टुकड़ों को इनमें कम से कम 15 मिनट के लिए भिगा के रख देंगे। अब देखिए उसी पैन को मैंने फिर से गैस के ऊपर चढ़ा दिया है। थोड़ा सा तेल उसमें पड़ा हुआ है। आधी चम्मच जीरा डालेंगे, 2 तेज़पत्ता डालेंगे, एक बड़ी इलायची डालेंगे और एक दालचीनी का टुकड़ा डालेंगे। अब 4 लौंग मैंने डाल दी हैं। थोड़ा सा हम अदरक का टुकड़ा भी डालेंगे। अब हम उसमें 7 से 8 काली मिर्च डाल देंगे। आप चाहें तो कम भी डाल सकते हैं। एक मैंने छोटी इलायची ली है, उसको भी डाल देंगे। 2 हरी मिर्च ली हैं, उसको भी डालेंगे और साथ में हम थोड़ा सा इनको भून लेंगे। अब एक बड़े टमाटर को मैंने काट लिया है, इस मसाले के साथ में टमाटर को भी डाल देंगे। अब पैन में ढक्कन लगाएंगे और टमाटर को अच्छे से गल जाने देंगे। अब हम चेक करेंगे टमाटर हमारे गले हैं कि नहीं। देखिए टमाटर भी हमारे अच्छे से गल चुके हैं। अब इसको हम थोड़ा सा ठंडा होने देंगे क्योंकि हमें इसे पीसना है, गरम-गरम हम नहीं पीस सकते हैं। देखिए सभी मसाले ठंडे हो गए हैं। अब इसको हम ग्राइंडर जार में डाल देंगे। अब उसके साथ ही में मैंने थोड़े से पनीर के टुकड़े भी अलग करके रखे हुए हैं, उसमें हम पनीर के टुकड़े भी डाल देंगे। साथ में ही हम कम से कम 8 काजू डाल देंगे। आपके पास नहीं है तो नहीं डालिएगा, कोई बात नहीं, वैसे भी टेस्ट अच्छा आता है। अब देखिए काजू को मैंने भिगाया नहीं है, ऐसे ही डायरेक्ट पीस लिया है। देखिए सभी मसाले अच्छे से पीस गए हैं और इसका एक बढ़िया मिक्सचर तैयार हो गया है। अब फिर से हम, अ, कढ़ाई को गर्म होने के लिए रख देंगे और उसमें हम थोड़ा सा सरसों का तेल डालेंगे।
अब जो मसाला हमने पीस के रखा था वो इसी में डाल देंगे और इसको भूनेंगे। इसको बराबर भूनते रहना है क्योंकि इसमें काजू पड़ा है। अगर हम बराबर इसको नहीं चलाएंगे तो ये मसाला तली में चिपक जाएगा। अब हम आधी चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे, एक चम्मच हम पिसी धनिया पाउडर डालेंगे और एक चम्मच हम पिसी लाल मिर्च का पाउडर डालेंगे। आप चाहें तो ज़्यादा भी डाल सकते हैं, जिस तरीके से तीखा खाते हैं उस तरीके से डालिएगा। अब इस मसाले को हम साथ में भून लेंगे। अब देखिए मसाला भून गया है। अब उसमें दो मैंने हरी मिर्च को बीच से काट लिया है और उसको भी डाल दिया है। अब थोड़ी सी उसके ऊपर हरी धनिया डाली है, हरी धनिया को भी साथ में हम भून लेंगे। अब देखिए मसाला हमारा भुनने के लिए आया है। अब इसको हम साइड में करेंगे और एक चम्मच इसमें हम बेसन डाल देंगे। साइड में से जो तेल छूटा हुआ है उसमें ही डालना है। देखिए इसी तेल में हम बेसन को अच्छे से भून लेंगे। बेसन डालने से सब्जी में टेस्ट तो आता ही है, साथ में हमारी सब्जी गाढ़ी भी बन जाती है। बेसन कच्चा ना रहे, इसको हमें कंटिन्यू भूनते रहना है। देखिए थोड़ा सा टाइम लगेगा, ज़्यादा नहीं टाइम लगता है, बस पाँच मिनट लगते हैं भुनने को। बेसन भी भुन गया है। अब कम से कम एक चम्मच हम इसके ऊपर कसूरी मेथी भी डालेंगे। कसूरी में कसूरी मेथी को इसी मसाले के साथ में थोड़ा सा भून लेना है। देखिए कसूरी मेथी भी हमारी भुन गई है। अब इस मसाले में हम दो बड़े चम्मच दही डालेंगे। दही डालने से सब्जी में स्वाद बहुत अच्छा आता है, क्योंकि रेस्टोरेंट वाले सब्जी में दही ज़रूर डालते हैं और इस मसाले के साथ में दही को अच्छे से भून लेना है। अब शाही सब्जी है तो उसमें दही भी पड़ेगा, क्योंकि जितनी भी शाही सब्जियां होती हैं उसमें दही ज़रूर पड़ता है। देखिए दही भी हमारा अच्छे से भुन गया है और साइड में से जब तेल छूटने लगे तो समझ लीजिए कि मसाला हमारा अच्छे से पक गया है। अब मैंने एक कप मटर ली है, ये फ्रोज़न मटर है। अब इस मटर को हम इसी मसाले के साथ थोड़ा सा भून लेंगे, डायरेक्ट नहीं डालना है, बस थोड़ा सा पहले भून लेना है। देखिए इसमें काजू वगैरह पड़ा है तो कढ़ाई में चिपकने लगता है, इसके लिए इसे बराबर चलाते रहना है। अब आधी चम्मच हम भुना जीरा पाउडर डालेंगे। भुना जीरा पाउडर डालने से सब्जी में बहुत अच्छा टेस्ट आता है। जीरा पाउडर को हम इसी मसाले के साथ में मिला देंगे। अब हम एक कप दूध डालेंगे। दूध डालने से सब्जी में टेस्ट बहुत अच्छा आता है, क्योंकि हमारे पास क्रीम नहीं है और क्रीमी टेस्ट लाने के लिए तो कुछ ना कुछ करना चाहिए, इसलिए हमने इसमें दूध डाल दिया है। अब इसके ऊपर हम एक चम्मच शुद्ध घी भी डालेंगे। अगर हम इसके ऊपर घी डालेंगे तो सब्जी में बहुत अच्छा टेस्ट आ जाएगा, आपको पता ही नहीं चलेगा कि आपने इसमें क्रीम डाली है कि नहीं डाली है।
अब इसमें हम गर्म पानी डालेंगे। ठंडा पानी हमें नहीं डालना है, गर्म पानी ही डालना है। मैंने मिक्सी का जो जार था उसमें ही पानी डाल के इसे धो लिया है और वही पानी डाल दिया है। अब इसके ऊपर थोड़ा सा नमक डालेंगे। नमक आप जैसा खाते हैं उस हिसाब से डालिएगा। एक चम्मच हम शक्कर डालेंगे और आधा चम्मच हम गरम मसाला पाउडर डालेंगे। इन सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। शक्कर डालने से हमारी सब्जी में जो खटास है उसका बैलेंस मेंटेन रहता है। अब सब्जी को अच्छे से खौल जाने देंगे। अब सब्जी खौल चुकी है। अब पनीर के टुकड़ों को हम इसी ग्रेवी में डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर देंगे। फिर से हम ढक्कन लगाएंगे और थोड़ा सा उबाल आने देंगे। थोड़ा सा उबाल आने से पनीर में अच्छे से जो ग्रेवी है उसका रसा सूख जाता है। इससे सब्जी में और अच्छा टेस्ट आता है। अब देखिए ऊपर से हम थोड़ी सी हरी धनिया डालेंगे। देखिए हमारी कितनी बढ़िया मटर पनीर की सब्जी बनके तैयार है। दोस्तों ये बहुत ही स्वादिष्ट सब्जी बनी है। आप इस सब्जी को रोटी के साथ, पराठे के साथ, नान के साथ, किसी के साथ भी खा सकते हैं। दोस्तों बिना प्याज, बिना लहसुन और बिना क्रीम के ये सब्जी बनी है। आप इस सब्जी को बनाएंगे तो घर वाले आपकी बहुत ज़्यादा तारीफ़ करेंगे। दोस्तों आपको ये सब्जी कैसी लगी प्लीज़ ज़रूर बताइएगा। अगर आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।